Good morning dear students. Students, हमने chapter number 18 story of cloth making complete पढ़ लिया था, है ना? और हमने बुक वर्क भी कर लिया था, टिक द करेक्ट आंसर, हमने सर्कल द ओड वन भी कर लिया था। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर, ठीक है? क्वेश्चन ये है चैप्टर नंबर, वेट, चैप्टर कौन सा ये 18, याद रखना है ना, चैप्टर नंबर 18। ये क्वेश्चन आंसर आपको अपनी सी डब्ल्यू में लिखने हैं, ई वी एस की सी डब्ल्यू में सबकी कॉपी कंप्लीट कर लेना चैप्टर नंबर 18 तक। मैंने चैप्टर नंबर 18 तक पढ़ाया है, 19, 20 ये चैप्टर मैं अभी नहीं पढ़ाऊंगी, वापस से रिविज़न करवाऊंगी। चैप्टर नंबर 18 तक सी डब्ल्यू सबको कंप्लीट करना है। अभी हम करते हैं question answer. What does W H A T what, D O E S does, a W E A V E R weaver, D O do. Weaver मतलब बुनकर, वीवर मतलब क्या होता है? बुनकर। व्हाट मतलब क्या, डस मतलब करता है, डू मतलब करता है। What does a weaver do, weaver मतलब बुनकर, बुनकर क्या करता है? अब देखो हमने क्या पढ़ा था, a weaver weave threads into cloth. A W A V E R weaver, weaver मतलब बुनकर, W E A V E weave मतलब बुनना, T H R E A D S threads, threads मतलब धागा, I N T O into, C L O T H S cloth, cloth मतलब कपड़े। जो बुनकर है ना वो धागे से कपड़े को बुनता है ना। जब हमारा कॉटन जो होता है हमें मिलता है उससे धागा बनता है, फिर धागे से तो कपड़े बनते हैं। तो बुनकर क्या करता है, उन धागों से कपड़ा बना देता है, और, और टेलर होता है उन कपड़ों को सिल देता है। A weaver weave threads into clothes, a weaver weave threads into clothes, ठीक है। बुनकर वो धागे से कपड़े को बुनता है। W H A T what, what means क्या, D O E S does, a T A I L O R tailor, tailor मतलब जो सिलाई करने वाला, D O do. What does a tailor do, tailor क्या करता है, टेलर क्या करता है, हमारे कपड़ों को सिलता है, और सिलने को हम क्या कहते हैं, स्टिचेस, है ना। T H E the, T A I L O R tailor, the tailor, S T I T C H E S stitches, stitches मतलब सिलना, C L O T H S cloth, F O R for, U S us, us मतलब हमारे, फॉर मतलब के लिए। टेलर हमारे लिए कपड़े सिलता है। The tailor stitches cloth for us, the tailor stitches cloth for us. Tailor क्या करता है, हमारे लिए कपड़ों को सिलता है। Next question, W H A T what, D O S does, a W A S H wash, E R washer, M N man, washerman. Washerman मतलब धोबी, कपड़े धोने वाला, डी ओ डू. जो वॉशरमैन है वो क्या करता है हमारे लिए? हमारे कपड़े धोता है ना। और धोने को हम क्या बोलते हैं? Wash. A washerman washes our cloth. A W S H E R washer, M N man, washerman washes our cloth. A washerman washes our cloth. अगर आपसे पूछता है कि टेलर क्या करता है, what does a tailor do, तो आप बोलोगे the tailor stitches cloth for us. The tailor stitches cloth for us. या इतना भी बोल सकते हो the tailor stitches cloth for us. नहीं भी बोलोगे तो भी चलेगा, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। The tailor stitches cloth, है ना। और वॉशरमैन क्या करता है? A washerman washes our cloth. और वीवर क्या करता है? A weaver weave threads into cloth. ये आपको अपनी ईवीएस की सीडब्ल्यू में कंप्लीट करना है, है ना, और लर्न भी करना है। What does a tailor do? The tailor stitches clothes for us. What does a washerman do? A washerman washes our clothes. अब बेटा चैप्टर नंबर 18 तक मैंने कंप्लीट करवा दिया है पूरा। अब हम 19 नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, 19 नहीं पढ़ेंगे, 20 भी नहीं पढ़ेंगे और 21 भी नहीं पढ़ेंगे। तीन चैप्टर मैं बाद में पढ़ाऊँगी, ऐसा नहीं कि अभी पढ़ेंगे ही नहीं, तीन चैप्टर मैं बाद में पढ़ाऊँगी। अब हम रिवीजन करेंगे चैप्टर फर्स्ट से कहाँ तक, 19 तक। हम 19 तक पढ़ लिया ना, अब वापस से शुरू से पढ़ाऊँगी चैप्टर नंबर फर्स्ट से 19 तक। कुछ बच्चे नए जुड़े हैं, उन्हें उन्होंने तो चैप्टर फर्स्ट से पढ़ा ही नहीं है, तो हो सकता है उनके कुछ चैप्टर छूट गए हो, कुछ टॉपिक छूट गए हो, तो हम पूरा फिर से रिवीजन भी करेंगे और साथ साथ लर्न भी करते जाएँगे, है ना। अभी आपको ये क्वेश्चन आंसर लर्न करना है। What does a tailor do? The tailor stitches cloth for us. बोलो the tailor, the tailor, the tailor stitches, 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 cloth, cloth. The tailor stitches cloth. Easy है ना? The tailor stitches cloth. Next, what does washerman do? Washerman आपको याद रखना पड़ेगा, वॉशरमैन तो कपड़े धोता है। A washerman washes our cloth. A washerman washes our cloth. या इतना भी बोल सकते हो, a washerman washes cloth. A washerman washes our cloth. A washerman washes our cloth. बेटा लर्न करना है ना। What does a weaver do? A weaver weave threads into cloth. अब हम चैप्टर नंबर फर्स्ट से रिवीजन करेंगे, है ना। Chapter number first, class second, chapter number first, about me. A B O U T about, M E me, about me. About me मतलब मेरे बारे में, है ना। मी मतलब मेरे, अबाउट मतलब बारे में।
H E double L O hello F R I E N D S friends hello friends है ना? वो हेलो कर रही है लड़की, जो गर्ल है ना, वो वो क्या कर रही है आपको? हेलो कर रही है। एम वाई माई माई मतलब मेरा N M E name I S is मेरा नाम my name is मेरा नाम, ये नाम बता रही है, ठीक है? अब आपको अपना नाम लिखना है। अगर आपकी बुक कंप्लीट नहीं हो तो अपना नाम लिखना। मैं यहाँ पे मेरा नाम लिखती हूँ। N E H A Neha M E H T A Mehta, ठीक है? Neha Mehta. अब देखो, आ I A M M Y E A R S years O L D old I am years old means मैं कितने साल की हूँ वो मुझे यहाँ लिखना है है ना? आपको क्या लिखना है कि आप कितने साल के हो? अगर आप सेवन ईयर्स के हो तो आप सेवन लिखो, अगर आप एट ईयर्स के हो तो आप एट लिखो, और अगर आप सिक्स के तो होंगे ही नहीं, है ना? तो आप जितने ईयर्स के हो वो ईयर्स आपको लिखना है। अगर आप एट ईयर्स के हो तो आपको लिखना है एट, है ना? I am years old. M Y my my मतलब मेरा, A double D R E double S address is आपका एड्रेस। अगर आपको अपना एड्रेस नहीं याद है बेटा तो मम्मा से, पापा से या बड़े भैया दीदी जो भी आपके आसपास हो उनसे आपका एड्रेस पूछना और या फिर यहाँ पर लिखना है, है ना? T H E the N M E name of, the name of, name मतलब नाम, एम वाई माई, माई मतलब मेरा, S C H double L school, school मतलब विद्यालय, I S is the name of my school is, मेरे स्कूल का नाम क्या है, स्कूल का नाम लिखना है यहाँ पे। यहाँ पे क्या लिखा है, प्रोग्रेसिव अकेडमी, है ना? अपनी स्कूल का नाम आपको लिखना है। I am in class, C L A double S class में, क्लास में हूँ, कौन सी क्लास में हूँ मैं, आप कौन सी क्लास में हो, सेकेंड में हो ना, तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, second. A C C T I O N section, आप सेक्शन ए में हो तो सेक्शन ए, सेक्शन बी में हो तो बी लिखोगे और सी में हो तो सी लिखोगे लिखोगे। T H E the N M E name O F of M Y my, name मतलब नाम, माई मतलब मेरा, B S T best, best मतलब खास, F R I E N D S friends, friends मतलब दोस्त या मित्र। The name of my best friend is, अपने अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम लिखना है। जैसे मैंने यहाँ लिखा है सिया, अगर आपके बेस्ट फ्रेंड का नाम जो भी हो, राज हो, रिया हो, स्नेहा हो, तो आप वो नाम लिखोगे, है ना। एम वाई माई, माई मतलब मेरा, B I R T H D A Y birthday, I S is O N on, मेरा बर्थडे कब है। जब आपका बर्थडे हो तो आपको यहाँ पे लिखना है। अगर आपका सेकेंड अक्टूबर हो तो सेकेंड अक्टूबर लिखोगे। मेरा छब्बीस जनवरी का है तो मैं क्या लिखूंगी, twenty six January.
एम वाई माई माई मतलब मेरी, मेरा H E I G H T height इस अब आपकी जितनी हाइट हो ना वो आपको लिखना है। आपकी हाइट आपको नहीं पता हो तो आपको अपनी मम्मा से पूछ के कंप्लीट करना है। My W E I G H T weight weight मतलब वज़न, आपका वज़न कितना है, आप कितने किलो के हो, वो आपको लिखना है। अगर आप ट्वेंटी किलो के हो तो ट्वेंटी के जी लिखोगे, है ना? अगर आप नाइनटीन के जी के हो तो नाइनटीन के जी लिखोगे, आप ट्वेंटी वन के जी के हो तो आप ट्वेंटी वन के जी लिखोगे। अब देखो my favourite games G A M E game आपको कौन सा गेम अच्छा लगता है? मैंने यहाँ पे फुटबॉल लिखा है, क्योंकि मुझे फुटबॉल अच्छा लगता है। अगर आपको फुटबॉल की जगह क्रिकेट पसंद है तो आप क्या लिखोगे? Cricket. A F double O T foot B A double L ball football. A N I M L animal मतलब जानवर। आपको कौन सा जानवर पसंद है? मैंने यहाँ पे डॉग लिखा है ना डी ओ जी डॉग। क्यों लिखा है? क्योंकि मुझे डॉग बहुत पसंद है। मेरे घर पर दो दो डॉग ही है। आपको अगर रैबिट पसंद है तो आप रैबिट लिखोगे, और अगर केट पसंद है तो केट, जो पसंद हो ना वो लिखना है। F L O W E R flower flower मतलब फूल। आपको जो फूल पसंद है, मैंने लिखा सनफ्लावर। अगर आपको लोटस पसंद है तो आप क्या लिखोगे? L O T U S lotus. अगर आपको लिली पसंद है तो आप लिखोगे L I L Y lily. अगर आपको रोज़ पसंद है तो आप क्या लिखोगे? R O S E rose. जो भी आपको पसंद है वो आपको लिखना है। फिर लिखा है फ्रूट। फ्रूट मतलब फल। मैं, मैंने लिखा है apple, A double P L E apple, मुझे एप्पल पसंद है। आपको मैंगो पसंद है तो आप लिखोगे M N G O mango, है ना, जो पसंद है वो आपको लिखना है। टॉय, जो भी खिलौना आपको पसंद है वो आपको लिखना है। यहाँ लिखा है ना एरोप्लेन, मुझे एरोप्लेन वाले खिलौने अच्छे लगते हैं, है ना, जिनको हम सेल वाले होते हैं और रिमोट से उड़ाते हैं। अब आपको जो वाले खिलौने पसंद हो, जो टॉय पसंद हो आप वो लिखोगे। टीवी चैनल, मैंने लिखा है Pogo, P O G O Pogo. आपको अगर दूसरा कोई सा टीवी चैनल पसंद हो तो आप वो लिख लेना, है ना। कार्टून नेटवर्क भी आता है और बहुत सारे चैनल आते हैं ना, जिन पे आपके पेपा पिग सीरियल आते हैं, कार्टून आते हैं, डोरेमोन आता है, सिंचन आता है, रुद्रा आता है और रुद्रा भी आता है और शिवा भी आता है, है ना। ये सारे कार्टून चैनल आप देखते हो ना, तो जो आपको पसंद हो वो आप लिख लोगे। हमारा चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट हो गया है ना। इसकी एक्सरसाइज है, ये मैं आपको करवा देती हूँ। कैन you do this, क्या आप कर सकते हो ये? आप क्या कंप्यूटर चला सकते हो? नो, है ना। आप क्योंकि आप अभी छोटे हो। अब ये क्या कर रहा है बेटा? पेंटिंग कर रहा है, तो क्या आप पेंटिंग कर सकते हो? यस, वाई एस यस। ये देखो डस्टबिन में कचरा फेंक रहा है, आप कचरा फेंक सकते हो यस डस्टबिन में? यस, वाई एस यस। ये आपको फिल करना है, नो, यस, यस, है ना।
अब देखो यहाँ पर है कंप्लीट दिस इनविटेशन कार्ड. अगर आपका बर्थडे है और आपको फ्रेंड को बुलाना है तो आप क्या करोगे, सबसे पहले यहाँ पे आपका फ्रेंड का नाम लिखोगे, है ना, डियर फ्रेंड, जिसका जो भी नाम हो मैं फ्रेंड लिख रही हूँ, है ना। P L E S E please, please मतलब जरूर। C O M E come, come मतलब आना। T O to, to, M Y my, my मतलब मेरे। B I R T H D A Y birthday, मेरे birthday. P A R T Y party, please come to my birthday party, मेरी बर्थडे की जो पार्टी है, जन्मदिन की जो पार्टी है उसमें ज़रूर आना। At my home, M Y my H O M E home, मेरे घर पे आना। ऑन, ऑन की जगह क्या लिखेंगे, कब आना है आपको। अगर आपका बर्थडे की जो बर्थडे की डेट है ना वो यहाँ आएगी, जिस दिन आपका बर्थडे होगा उसी दिन पार्टी दोगे ना कि दो दिन बाद दोगे, नहीं उसी दिन देंगे। तो यहाँ पे डेट, अगर आपका बर्थडे फर्स्ट जनवरी को है तो आप क्या लिखोगे, first January, on first January eight, eight के बाद यहाँ पे क्या लिखना है, टाइम। अगर आठ बजे से पार्टी है तो एट लिखना है, है ना, एट पी एम। अगर अगर छः बजे से पार्टी है तो आप क्या लिखोगे, सिक्स। और यहाँ पर लास्ट में अपना नाम, जो भी आपका नाम हो वो नाम आपको लिखना है, जैसे मैंने मेरा नाम लिख दिया है, ठीक है। इस बुक को कंप्लीट कर लेना चैप्टर नंबर फर्स्ट, और मैं सारा रिवीजन करवाऊंगी फर्स्ट से नाइनटीन तक। अपनी अपनी सी डब्ल्यू कंप्लीट कर लेना चैप्टर नंबर नाइनटीन तक, है ना।